हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल पे। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आप लोग अपना thumbnail कैसे बनाओगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको पिक्सआर्ट डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको आ जाना है अपने पिक्सआर्ट वाले ऑप्शन पे। दोस्तों पिक्सआर्ट पे आपको बहुत सारे कीवर्ड्स मिल जाते हैं और बहुत अच्छे अच्छे बैकग्राउंड मिलते हैं, इसलिए गाइस मैं पिक्सआर्ट पे बनाता हूँ। जो आपको यहाँ पे प्लस वाला ऑप्शन दिख रहा है, नॉर्मल से आपको उसमें क्लिक कर देना है। जैसे आप इसमें क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको एडिट ए फोटो का ऑप्शन वगैरह देखने के लिए मिलता होगा। सबसे ऊपर जैसे कि मैं इसमें आके क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे हमारी फ़ोटो वगैरह शो हो रही है। तो यहाँ पे गाइज मेरे को बैकग्राउंड ले लेना है, जो कि गाइज मेरे को यहाँ से बैकग्राउंड लेना है। तो मैं बैकग्राउंड पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे को बहुत सारे बैकग्राउंड्स मिल जाते हैं, जो कि मैं कोई भी अपना बैकग्राउंड ले लेता हूँ। लेकिन दोस्तों मैं अपना एक बैकग्राउंड सेव करके रखा हुआ हूँ, जिससे कि मैं अपना वो वाला बैकग्राउंड ले लेता हूँ। बैकग्राउंड लेने के बाद गाइज जो एड वगैरह आएगा तो उसको हमको स्किप कर देना है। तो दोस्तों जैसे कि मैं आ चुका हूँ, और अगर आप लोग गाइज अपने thumbnail साइज़ का बैकग्राउंड लेना चाहते हो तो नॉर्मल से गाइज आपको टूल्स पे आ जाना है। टूल्स पे आने के बाद यहाँ पे आपको क्रॉप पे आ जाना है। क्रॉप पे आने के बाद गाइज यहाँ पे आपको दिखता होगा 16.9। इसमें आप जब क्लिक करोगे गाइज तो ये आपके thumbnail साइज का क्रॉप वगैरह हो जाएगा। यहाँ से आपको डन कर देना है। डन करने के बाद आपको गाइज अपने बैकग्राउंड में अगर कुछ लगाना है तो यहाँ पे आप स्टिकर पे आ सकते हो। स्टिकर पे जाके आप सर्च कर सकते हो चीज़ें, जो भी चीज़ें आपको लगानी हो। जैसे कि गाइज मैं लगा लेता हूँ, मैं youtube का लोगो लगा लेता हूँ, जो कि देखने में थोड़ा अच्छा लगता है। तो मैं कोई भी लोगो ले लेता हूँ, जैसे कि मैं ये वाला लोगो ले लेता हूँ गाइज। और लोगो लेने के बाद इसको गाइज मैं थोड़ा टेढ़ा करके ऐसे यहाँ पे रख देता हूँ। इसके बाद गाइज मैं क्यों रख रहा हूँ वो चीज़ें आपको पता चल जाएगी यहाँ। तो दोस्तों मैं यहाँ पे ऐड फोटो पे क्लिक करूँगा। ऐड फोटो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरी फ़ोटो वगैरह शो होगी, जो कि मुझे गाइज अपने thumbnail पे अपनी फ़ोटो लगानी होगी। तो दोस्तों मैं ले लेता हूँ अपनी ए वाली फ़ोटो को, जो कि हमको thumbnail में लगानी है। यहाँ से गाइज मैं ऐड पे क्लिक कर दूंगा तो हमारी फ़ोटो वगैरह ऐड हो जाएगी। और जैसे आप लोग देख सकते हो मेरी फ़ोटो वगैरह यहाँ पे आ चुकी है गाइज, लेकिन अभी फ़ोटो मेरी प्रॉपरली गाइज कंप्लीट नहीं हुई है। इसके लिए गाइज मेरे को क्या करना पड़ेगा, अब आप लोग ध्यान से देखिएगा। जैसे गाइज मैं थोड़ी यहाँ पे ऐसे करता हूँ तो आपको कट आउट को यहाँ पे ऑप्शन मिलता होगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कट आउट। नॉर्मल से गाइज हमको कट आउट वाले पे क्लिक करना है। जैसे कि मैं कट आउट पे क्लिक करूँगा आप लोग देख सकते हो तो यहाँ पे दोस्तों हमको पर्सन का ऑप्शन मिलता होगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। यहाँ जैसे मैं क्लिक करूँगा तो जो भी मेरी फोटो है वो हो जाएगी। लेकिन गाइस साइड में जैसे कहीं ना कहीं छूटा हुआ रहता है तो उसको गाइस मेरे को रिमूव करना रहता है। तो यहाँ से मैं साइज बढ़ा लूँगा और हार्डनेस को फुल कर लूँगा। और गाइस यहाँ पे मैं इसको क्लिक करूँगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। और इसके बाद गाइस जैसे मेरा हेयर कट वगैरह मैं जो फालतू की चीज़ें हैं उसको मैं रिमूव कर देता हूँ, जैसे कि आप लोग देख सकते हो।
ऐसे आप लोग रिमूव करके अपनी फ़ोटो को और बेहतरीन बना सकते हो और अपने thumbnail को बहुत अच्छे तरीके से बना सकते हो। क्योंकि दोस्तों आपकी वीडियो वायरल कराने के लिए अगर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होता है तो आपका thumbnail होता है। तो आपका thumbnail तो अट्रैक्टिव होना चाहिए जिससे कि लोग क्लिक कर सकें। ये सब करने के बाद दोस्तों इसके बाद मैं यहाँ पे नॉर्मल से क्लिक करता हूँ। जैसे मैं क्लिक करूँगा तो ये फ़ोटो वगैरह मेरी क्लियर हो जाएगी और मैं बैकग्राउंड पे अपनी फ़ोटो वगैरह लगा सकता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो, जो कि देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा होगा, लेकिन अभी फ़ोटो बस आई है। और इसके बाद गाइस जैसे मुझे कोई भी चीज़ें लिखनी होती है, जैसे कि मैं इसमें बनाता हूँ कि youtube वीडियो अपलोड करने का सही टाइम, ठीक है, तो मैं यहाँ पे फिर आ जाता हूँ अपने स्टिकर पे। फिर मैं गाइस ले लेता हूँ youtube का कोई भी स्टिकर। यहाँ पे गाइज मैं youtube का स्टिकर ले लेता हूँ एक ठो और लोगो, और इसको मैं यहाँ पे लेता हूँ गाइज सबसे ऊपर पे मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ जैसे youtube। फिर यहाँ पे गाइज मैं वीडियो लिख लेता हूँ, जैसे कि आप लोग को मैं लाइव दिखा रहा हूँ। वीडियो को मैं गाइज कैपिटल पे लिखूंगा जो कि थोड़ी अच्छा लगेगा। यहाँ से गाइज मैं डन कर लेता हूँ। फाइनली डन करने के बाद यहाँ पे गाइज मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। अरे भाई तू रुक जा। ये अपने फ़ोटो वीडियो को गाइज मैं यहाँ पे छोटा करके यहाँ पे मैं लगाता हूँ, और आप लोग इसको अपने साइज़ के हिसाब से रख सकते हो जितना आपको रखना होगा। जैसे कि मैं इसको हल्का सा ऐसे करके यहाँ पे गाइज रख देता हूँ और यहाँ पे मैं कट आउट कर देता हूँ। जैसे कि अभी देख सकते हो थोड़ा सा कंप्लीट हुआ है youtube वीडियो अपलोड करने का सही टाइम। अब गाइज हमको अपलोड में थोड़ा यूनिक चीज़ रखना है, तो गाइज एक बार फिर से मैं अपना ऐड फोटो पे आ जाता हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पे ऐड फोटो दिखता होगा, ऐड फोटो पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको बैकग्राउंड मिलता है गाइज। जैसे कि बैकग्राउंड जो आप लगाना चाहते हो तो बैकग्राउंड पे आप क्लिक करोगे गाइज। यहाँ पे मैं येलो वाला ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं ऐड पे क्लिक करता हूँ। ये येलो वाला आ चुका है गाइज, तो यहाँ पे इसको मेरे को रिमूव कर देना है जितना मेरे को रखना है। और इसके बाद youtube वीडियो अपलोड, ठीक है, आप लोग देखिएगा मैं क्या कर रहा हूँ। यहाँ पे गाइज ये आ गया, ठीक है। यहाँ पे गाइज मैं अब लिखता हूँ टेक्स्ट पे youtube वीडियो, अब यहाँ पे कैपिटल में लिखता हूँ अपलोड, अपलोड, ठीक है। अपलोड को गाइज मैं अपने येलो वाले बैकग्राउंड के ऊपर रखता हूँ, जो कि देखने में बहुत प्यारा लगेगा। जैसे कि मैं आपको करके दिखाता हूँ। एक हाथ से वीडियो शूट कर रहा हूँ, एक हाथ से एडिटिंग कर रहा हूँ, बहुत मेहनत लग रही भाई। तो दोस्तों देख सकते हो आप लोग, इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ और ये जो बैकग्राउंड एक्स्ट्रा जा रहा है तो इसको भी मैं क्रॉप कर देता हूँ नॉर्मल सा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। क्रॉप करने के बाद मैं गाइज इसका कलर वगैरह चेंज कर देता हूँ, जैसे कि मैं इसको ब्लैक कर देता हूँ, ठीक है। और इसको अगर आप लोग और छोटा करना चाहो कर सकते हो। अभी देखो अभी नॉर्मल सा इतना कंप्लीट हुआ है और इसके बाद जैसे youtube वीडियो अपलोड करने का सही टाइम, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे गाइज मैं लिख देता हूँ youtube वीडियो अपलोड करने, और इसको सेव करता हूँ क्योंकि दोस्तों वहाँ पे स्पेस रह गया था तो फिर ख़राब लगेगा। यहाँ पे गाइज मैं इसको youtube वीडियो अपलोड करने का सही टाइम, ठीक है, youtube वीडियो अपलोड करने का सही टाइम, जैसे कि यहाँ पे मैं लिख देता हूँ youtube वीडियो अपलोड करने का सही। और गाइस टाइम तो मिस्टेक हो रही है, लेकिन गाइस कुछ उसको फिर मेरे को ऐड फ़ोटो पे आना है। ऐड फ़ोटो पे आने के बाद फिर से मेरे को एक बार येलो वाले को लेना है बैकग्राउंड को, और इसके बाद गाइस मुझे इसको फिर से एक बार क्रॉप कर लेना है उसी साइज़ में जिस साइज़ में हमारा टाइम आ सके। तो यहाँ पे गाइस मैं नॉर्मल से यहाँ पे आता हूँ और इसको मैं कम करता हूँ, और यहाँ पे गाइस मैं अपना टाइम टेक्स्ट पे टाइम लिखता हूँ, जो कि मेरे को जैसे youtube वीडियो अपलोड करने का सही टाइम, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पे मैं इसको एक बार मुझे सेव करना पड़ेगा। एक्चुअली मेरा फ्रंट कंप्लीट हो चुका है, लेकिन फिर भी गाइज़ मैं इसको सेव करता हूँ जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ से गाइज़ मैं इसको सेव कर देता हूँ क्योंकि गाइज़ मुझे अब टेक्स्ट फिर से लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे गाइज़ मैं टेक्स्ट पे आ जाता हूँ, youtube वीडियो अपलोड करने का सही टाइम, कैपिटल में गाइज़ मैं फिर से टाइम लिखता हूँ जैसे कि आप लोग देख सकते हो। और टाइम लिखने के बाद फिर से मैं इसको नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद गाइज़ टाइम को मुझे इसके हिसाब से गाइज़ यहाँ पे सेट कर देना है। थोड़ा सा मैं इसको छोटा कर लेता हूँ और इसको गाइज़ मैं जैसे इस शेप में रख लेता हूँ, ठीक है। तो इसके बाद गाइज़ मैं इसको कोई भी कलर दे देता हूँ, जैसे कि मैं ब्लैक ही दे देता हूँ अगर अच्छा लगेगा। और आप लोग देख सकते हो गाइज़ मेरा thumbnail बन के रेडी है। मतलब कि गाइज़ आप लोग के सामने मतलब 10 मिनट के अंदर मैंने अपना thumbnail कंप्लीट कर लिया है। तो गाइज़ काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ, तो आप कर दीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all. और गाइज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना।